देशभक्ति फिल्में देखने का शौकीन है तो बॉलीवुड की तरफ से एक देशभक्ति movie आई है जिसका नाम है IB71। लीड रोल में देखने को मिल जाएंगे vidyut jammwal, Anupam Kher, Vishal Jethwa जैसे कलाकार। movie कैसी रही, क्या इसके अंदर देखने को मिला, कितना ये ऑडियंस के दिलों में देशभक्ति जगा पाई, आज की वीडियो में करेंगे इस बारे में बातें। तो hello friends, welcome back to my YouTube channel Filmy Ali. मैं हूं आपका दोस्त one and only Naushad Ali. तो ib71 movie की स्टोरी की अगर बात करें, कहानी है 1971 भारत पाकिस्तान के वॉर से 10 दिन पहले की कहानी, जब पाकिस्तान चीन के साथ मिलकर भारत के ऊपर एक बहुत बड़ा अटैक करने की फिराक में था। पर भारत के खुफिया एजेंट को पता लग जाता है पाकिस्तान के मंसूबों के बारे में, और फिर वो कैसे अपनी टीम के साथ मिलकर पाकिस्तान के खुफिया जो इरादे हैं उनके ऊपर कैसे पानी फेरता है, ये जानना है तो पहुंच जाइए थिएटर तक, जहां पर ये movie आपको देखने को मिल जाएगी। पर movie के अंदर क्या है खास या क्या है बकवास, अगर ये जानना है तो कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, बस ये वीडियो देखो शुरू से लेकर एंड तक बिना स्किप किए हुए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो उसको भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर हिट करके ऑल पे जरूर सेट कर ले, ताकि जब भी किसी नई movie का रिव्यू करूं नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो देखो, देशभक्ति movie तो आपने काफी सारी देखी होंगी जिनके अंदर जबरदस्त मारधाड़, जबरदस्त गोलीबारी हमको देखने को मिलती है, पर क्या आपने कभी ऐसी देशभक्ति movie देखी है जिसमें सारा दिमाग का खेल हो, अपने दिमाग से दुश्मन को कैसे परास्त करना है? अगर आपको ये सब कुछ देखना है तो आप ib71 को बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते। इस movie में vidyut jammwal कुछ हटके करते हुए नजर आ रहे हैं। जी नहीं, मैं ये नहीं कहूंगा कि उनका किरदार कुछ हटके है, किरदार में तो वो अपनी जबरदस्त अदाकारी दिखा भी रहे हैं, पर आज तक आपने उनको एक एक्शन स्टार के तौर पर देखा है, और अगर आप ये सोचकर movie को देखने जाओगे कि movie के अंदर जबरदस्त एक्शन सीक्वेंस देखने को मिलेंगे तो हो सकता है कि आप थोड़े निराश हो, क्योंकि इस movie में vidyut jammwal एक एक्शन स्टार के तौर पर नजर नहीं आ रहे, बल्कि इस बार वो एक कंप्लीट एक्टर के तौर पर नजर आ रहे हैं, जिसमें उनकी जबरदस्त अदाकारी देखने को मिलने वाली है। साथ ही इस movie को उन्होंने प्रोड्यूस भी किया है, तो इस movie में उनके ऊपर काम का भार और भी ज्यादा था, जिसमें उनकी अदाकारी और भी ज्यादा निखर कर सामने आई है। movie के स्क्रीन प्ले की बात करें तो movie का फर्स्ट हाफ का जो स्क्रीन प्ले है वो हो सकता है कि आपको थोड़ा लेंदी लगे, जिस वजह से आप बीच बीच में कहीं पर बोरियत भी महसूस करें, पर सेकंड हाफ के अंदर जिस हिसाब से ट्विस्ट एंड टर्न्स डाले गए हैं वो क्लाइमैक्स तक आपको बैठा कर रखने पर मजबूर कर देगा। एक्टिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो vidyut jammwal ने अपनी अदाकारी से हर किसी का दिल जीता है। एक्शन स्टार वो कितने अच्छे हैं ये तो हर कोई जानता है, उनकी हर movie में एक्शन सीक्वेंस हमको देखने को मिल जाते हैं, पर इस movie में एक्शन सीक्वेंस नहीं बल्कि उनकी अदाकारी देखने को मिली है। अब कोई ये नहीं कह सकता कि vidyut jammwal सिर्फ एक्शन स्टार है, एक्टिंग उनको नहीं आती। एक्टिंग देखनी है तो उनकी movie खुदा हाफिज या फिर अब ib71 देखे, क्या जबरदस्त अदाकारी उनकी इस movie के अंदर देखने को मिली है। भाई Anupam Kher की बात करें तो इस तरह के किरदार वो पहले भी निभा चुके हैं और इस तरह के किरदार को किस तरह निभाना है वो कोई Anupam Kher से सीख सकता है। उनकी भी जबरदस्त एक्टिंग परफॉर्मेंस देखने को मिली है।
वहीं इस movie का सरप्राइज फैक्टर बनकर निकले हैं विशाल जेठवा। उनकी एक्टिंग परफॉर्मेंस जिस हिसाब से movie में निकल कर आई है वो हर किसी को अपना दीवाना बना सकती है। यहाँ तक कि विद्युत जामवाल और Anupam Kher को भी उन्होंने कहीं पीछे धकेल दिया है अपनी एक्टिंग परफॉर्मेंस की बदौलत। वहीं movie की सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो movie की सिनेमेटोग्राफी काफी अच्छी है, बैकग्राउंड स्कोर काफी अच्छा है और जिस हिसाब से तालमेल हमको movie के अंदर देखने को मिला है, उन्होंने इसकी जो स्पाई थ्रिल वाले मोमेंट है उसको काफी अच्छे से कैरी किया है। तो ओवरऑल अगर मैं इस movie की बात करूं तो बस इतना ही कहूंगा कि आपने मार धाड़ वाली या एक्शन सीक्वेंस वाली देशभक्ति movie काफी सारी देखी होंगी जिसमें जबरदस्त गोलीबारी देखने को मिलती है, पर अगर आप कुछ हटके देशभक्ति movie देखना चाहते हैं तो IB71 को बिल्कुल भी मिस मत करना। अपने एक्सपीरियंस के आधार पर अगर मैं इस movie को रेट करूं तो मैं दूंगा 3.5 आउट ऑफ 5 की रेटिंग। बाकी आप बताइए, अगर आपने movie देखी है, movie आपको कैसी लगी, अपनी राय कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर शेयर करें। खैर आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक जरूर करें। मिलूंगा फिर किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, दुआ में याद रखना।